हेलो दोस्तों, मैं हूं परविंदर और आज की इस video में मैं आपसे बात करूंगा कि Facebook carousel ads के अंदर जो डायमेंशन है इमेज या फिर video का, वो क्या होना चाहिए जो कि हमारा सही से दिखाई दे। जैसा आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं कि एक इमेज हमारी कैरासोल के अंदर सही से दिखाई दे रही है और एक इमेज हमारी सही से दिखाई नहीं दे रही। तो जो राइट जो डायमेंशन है वो हमारे क्या होने चाहिए, वही मैं इस video के अंदर बात करूंगा। ऑलरेडी मैंने फेसबुक लीड जनरेशन एड्स के ऊपर चार पांच वीडियोस बना रखी हैं, उनके अंदर मैंने बताया है कि आप कैसे एक अच्छी लीड्स जनरेशन एड्स आप बना सकते हैं, कैसे अपने कॉम्पिटिटर के जो एड्स हैं उनको रिसर्च कर सकते हैं और कैसे आप एक अच्छी एड कॉपी लिख सकते हैं। इसके साथ ही जो रीटारगेटिंग है वो आप कैसे कर सकते हैं। तो चलिए फिलहाल के लिए हम आज की video को स्टार्ट करते हैं और यहाँ पर मैं आपको सबसे पहले ले चलता हूँ फेसबुक एड्स की जो ऑफिशियल गाइडलाइंस हैं उनके ऊपर। ये फेसबुक पेज की ऑफिशियल गाइडलाइन है, यानी कि जो फेसबुक के अंदर आप video ads रन करते हैं। तो यहाँ पे इन्होंने जो फॉर्मेट है वो बताया कि स्क्वायर फॉर्मेट के अंदर वन रेशियो वन के अंदर आपकी जो कैराजोल एड है वो आपकी होनी चाहिए। यहाँ पे अगर मैं फॉर्मेट की बात करूँ तो मेनली हमारा Facebook ads के अंदर तीन तरह की हमारे अंदर जो प्लेसमेंट है वो अवेलेबल होती हैं, हॉरिजॉन्टल, स्क्वायर और वर्टिकल। मोस्टली जो यूज होती है वो हमारी स्क्वायर और वर्टिकल यूज होती है। जो स्क्वायर वाली है इमेज होती है, फिर जो Size होता है सेम Size हमारा हॉरिजॉन्टल के अंदर भी काम आ जाता है। तो इसलिए जो मेन आपको Size ध्यान रखना है वो है स्क्वायर और वर्टिकल। स्क्वायर का जो Size है वो हमारा एक हज़ार अस्सी बाई एक हज़ार अस्सी पिक्सल होना चाहिए और जो वर्टिकल के अंदर मैं Size की बात करूं तो वो हमारा एक हज़ार अस्सी बाई एक हज़ार नौ सौ बीस पिक्सल हमारा होना चाहिए। अब बात करते हैं, जैसे अगर मैं आपको अपनी क्रिएटिव इमेज दिखाऊं तो यहाँ पे जैसे कि मैंने यहाँ पे ये, ये मैंने स्क्वायर इमेज ऐड कर रखी है। अगर आप इसके साथ ही स्टोरी के लिए अलग से इमेज ऐड करना चाहते हैं तो आपको एड्स के अंदर आना है और यहाँ पे फोटो ऐड करने के बाद में आपको नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे एडिट प्लेसमेंट का ऑप्शन मिलेगा आपको। उसके बाद में यहाँ पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे हमारे पास तीन प्लेसमेंट के लिए हम सेट कर सकते हैं, स्क्वायर के लिए और स्टोरीज के लिए। दो सेट करना आपके लिए इंपॉर्टेंट है। जो मोस्ट प्लेसमेंट है वो ये दोनों प्लेसमेंट ही यूज़ करते हैं। तो हमारे लिए एक स्क्वायर का Size यूज़ कीजिए आप और एक स्टोरीज के लिए। तो स्क्वायर का मैंने ऑलरेडी सेट कर रखा है, अब मैं स्टोरीज के लिए सिलेक्ट करता हूँ। जैसे ही मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ तो हम यहाँ पर चेंज के ऊपर क्लिक करना है आपको। चेंज के ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप इमेज को सिलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद आप यहाँ पे प्रीव्यू देख सकते हैं। एक तो जो हमारी स्क्वायर इमेज है, अब जैसे मैं हॉरिजॉन्टल सेलेक्ट करता हूँ फिलहाल के लिए, हॉरिजॉन्टल है उसका प्रीव्यू यहाँ पर सही से दिखाई नहीं देगा। ये स्टोरीज के अंदर सही से दिखाई दे रहा है, लेकिन जैसा आपने कैरासोल के अंदर देखा था वहाँ पे ये सही से दिखाई नहीं देगा। क्यों? क्योंकि उसके अंदर अगर मैं आपको ये दिखाऊं यहाँ पे, तो ये देखिए यहाँ पे स्क्वायर है, लेकिन ये यहाँ पे हमारा दिखाई नहीं देगा। जो रेशियो है वो यहाँ पर सही नहीं रहेगा। तो फेसबुक गाइडलाइन के अकॉर्डिंग जो बेस्ट Size है वो हमारा स्क्वायर है और स्टोरीज के लिए आप वर्टिकल के अंदर नाइन रेशियो सिक्सटीन को यूज़ कर सकते हैं। उम्मीद है video आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपका कोई भी सुझाव या सजेशन है तो कमेंट सेक्शन के अंदर ज़रूर बताइए। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियोज़ में, तब तक के लिए धन्यवाद।